Sports Now पे बहुत बहुत स्वागत है आपका। T20worldcup2024 में लीग स्टेज खत्म हुई, सुपर एट खत्म हुआ और अब जो कारवां पहुंचा है वो पहुंचा है सेमीफाइनल्स के लिए। जी हां, पहला सेमीफाइनल साउथ अफ्रीका वर्सेस अफगानिस्तान और दूसरा सेमीफाइनल इंडिया वर्सेस इंग्लैंड। ये बड़ा मुकाबला इसलिए भी है क्योंकि 2022 की वो हार, वो टीज, वो चुभन कोई नहीं भूल सकता जब Team India को 10 विकेटों से हार का सामना करना पड़ा था। Jos Buttler और एलेक्स हेल्स ने मार मार के इंडियन गेंदबाजों के धागे खोल दिए थे, तो वो सबको याद है। और इस बार इंडिया के पास मौका है कि England को हराकर वो इस वर्ल्ड कप से उनकी विदाई कर दे। लेकिन उससे पहले Team India का पूरा शेड्यूल क्या कहता है, क्योंकि एक दिन पहले ऑब्वियसली बात है प्रैक्टिस होती है और आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होती है, लेकिन मौसम बहुत ज्यादा खराब है गयाना का। कल देर रात से वहां पे बारिश, अ, हो रही है, अ, काले बादल छाए हुए हैं, तेज हवाएं चल रही हैं, क्योंकि साउथ अमेरिका का जो एरिया है वहां पर ऐसी कुछ चीजें लगातार चलती रहती हैं। और बताया गया है कि गयाना में यानी कि कल जब मुकाबला खेला जाएगा साढ़े सात बजे टॉस के हिसाब से देखें तो साढ़े सात से साढ़े नौ के बीच में भारी बारिश की संभावना है। तो वो सारी चीजें होंगी। अगर मैच धुलता है, अगर अमेंडेंट होता है तो फिर इंडिया सीधा फाइनल में जाएगा। लेकिन इससे पहले आज Team India क्या करने वाली है, आज Team India प्रैक्टिस करेगी और वो प्रैक्टिस का जो टाइम है, अगर हम, अ, वेस्ट इंडीज के टाइम के हिसाब से बात करें तो नौ बज के पैंतालीस मिनट सुबह का वहां पे समय होगा और शाम को यहां पर, यहां पर इंडिया में शाम हो रही होगी, यानी कि सात सवा सात बजे इंडिया, अ, इंडिया टीम, अ, वहां पे प्रैक्टिस करेगी। प्रैक्टिस के बाद, अ, कुछ देर बाद वहां पे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी जो कि वेस्ट इंडीज के टाइम के अनुसार ग्यारह बजे वहां पर, अ, साढ़े ग्यारह बजे, माफ कीजिएगा, साढ़े ग्यारह बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई है। और प्रेस कॉन्फ्रेंस में कप्तान रोहित शर्मा आए, राहुल द्रविड़ आए, वो देखने वाली बात होगी। और प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद फिर जो काउंटडाउन है वो शुरू हो जाएगा Team India का सेमीफाइनल के लिए। जी हाँ, प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कुछ रणनीति लेकर आते हैं रोहित शर्मा, ये देखने वाली बात होगी। क्या कुछ प्लेइंग 11 में रोहित शर्मा बदलाव करेंगे, क्योंकि सामने है इंग्लैंड और इंडिया के स्पिनर वर्सेस इंग्लैंड के बैटर। ये एक अच्छा बैटल होगा इस मुकाबले में, क्योंकि कुलदीप यादव अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं वेस्ट इंडीज वाले लेग में और आपके अर्श, अ, अ, अक्ष-, अक्षर पटेल, रविंद्र जडेजा, तो स्पिनर्स फ्रेंडली यहां पर पिचेस बताई जा रही हैं जो कि इंडिया के फेवर में जा सकती हैं। और इंग्लैंड के बैटर यानी कि Jos Buttler, Phil Salt, Jonny Bairstow, Liam Livingstone, Harry Brook, ऐसे तमाम बल्लेबाज हैं जो इंडिया पर हावी हो सकते हैं। तो क्या कुछ चेंजमेंट लाएंगे, अ, रोहित शर्मा प्लेइंग 11 में, क्या सात बॉलिंग ऑप्शन के साथ जाएंगे या फिर एक बैटर कम कर कर, क्योंकि शिवम दुबे से उतनी, अ, गेंदबाजी नहीं कराई जा रही, उनका इस्तेमाल उस तरीके से नहीं हो रहा है, क्या एक बैटर एक्स्ट्रा खिलाया जा सकता है, वो देखने वाली बात होगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। सब्सक्राइब नहीं किया है Sports Now को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय।